दोस्तों, बिहार civil court vacancy का admit card आ चुका है आप देखेंगे बिहार district court की official website पे यहाँ link आ चुका है, आप देखेंगे इसमें link है इसमें बताया गया है कि इस link पे click करेंगे तो आपका admit card का link सो हो जाएगा तो आप सबको पता है 17 December से exam है और उसका admit card आ चुका है कैसे admit card download करना है देखें, यहाँ पे क्या करना है आपको click करना, जैसा आप इस पे click करेंगे तो एक PDF download होगा, मैं आपको दिखायता हूँ यह PDF आपको मिलेगा, मैं इस open कर लेता हूँ और यहाँ पे आप देखेंगे तो इसमें एक link दिया हुआ है यह link है, आप इस पे click करेंगे, second shift और यहाँ पे आपको बताया गया इस्टोनग्राफर का exam होगा, और first shift में आपका जो है यहाँ पे जो एक और है post, court come reader का, deposition writer का, तो यहाँ पे आप देखेंगे, 10 से 12 के बीच है और यहाँ पे second shift जो एस्टोनग्राफर के post form बारे थे उनका है, धाई से साड़े चार बजे के बीच, देख रहा है, यहाँ पे इन्होंने AM किया होगा, यहाँ पे PM होगा, थोड़ा से गलती होगा, कोई बात ने, आप लोग समझ पाय रहे होगे हम इस पे क्लिक करेंगे न, तो एक link यहाँ पे open होगा, यह देखिए अभी link down हो गया, देख रहे है न, service unavailable दिखा रहा है, यहाँ बहुत सारे लोग क्या कर रहे है, यहाँ पे इसका admit का download करने कोशिस कर रहे है, तो यहाँ पे क्या है न, कि यह link down दिखा रहा है, services unavailable तो ऐ video आपके पास होगा, जरूर चेक किजिए, नहीं होगा तो आप यहाँ फोर्गेट कर सकते है, password को, थम क्या करेंगे, password और registration number लिखके, submit वाले option पे click करेंगे, तो यहाँ पे देखेंगे, friends कुछ दिर बाद यहाँ पे आप refresh, reload करेंगे, तो यहाँ पे आपका admit card so कर देगा, यहाँ पे आपका जो है, photo, signature दिखाएगा, यहाँ पे आपका address दिखाएगा, roll number, registration number दिखाएगा, यहाँ पे examination date और examination का timing दिखा रहा है, reporting timing भी दिखा रहा है, और यहाँ पे examination center का code और नाम दिखा रहा है, अब आपको इस exam center पे पहुँचना है समय से, जो भी यहाँ पे सम सब्सक्राइब आपको थोड़ा से परसानी होगी स्टार्टिंग में डाउलूड करने में लेकिन अगर आप और यहां रिलोड करेंगे यहां देंगे रिलोड का उप्शन है इसपर बार बर क्लिक करेंगे तो आपका थोड़ी दिर बाद आप जो है जो कर देगे जैसे के मैंने यहां पर लगबग 20 बार 25 बार ट्राइ किया तो मेरा यहां पर जो है सो कर दिया यहां पर देखेंगे admit card अब हम इससे क्या करेंगे print का option मिलेगा print पर click करेंगे और print out निकालेंगे यहां पर नीचे आएंगे तो नीचे वाले उनके presence में आपको जो यहां पर साइन करना भी साइन मत करेगा और इन्वेजिलेटर यहां पर साइन करेगा और यहां पर जो कॉंभुएनर है उसका साइन यहां पर मीलेगा तो अभी देखें अच्छे से डाउड भी नहीं हुआ देख रहा ना यहां पर यहां पर कहीं पर इंस्ट्रक्शन अभी खूला आई नहीं है तो अभी जो है बहुत ज्यादा स्लो है वेबसाइट आप रिलोड करेंगे बार-बार तभी जाके आपका जो है पॉसिबल है डाउलोड होने का अब क्या क्या डॉकुमेंट्स में लेकर जानी है तो एक आईडी आपको लेकर जाना हाफ सुन्दर सी और इसका एड्मिट का प्रिंट आउट और एक ओरिजनल आईडी प्रूफ में साधार कार्ट पेंट कार्ट कोई हो सकता है इस चीज़ आपको लेकर जाना है तो यह इंपोर्टेंट डॉकुमेंट्स आपको लेकर जानी बहुत इसको आपको उपेन करना है और यहां पर आपको लिंक देखने को मिल जाएगा एड्मिट काड को लेकर देखें यहां पर लाइब अपडेट में दिखाए दे रहा है सिविल कोट अड्मिट काड डाउंलोड इस पर आप क्लिक करेंगे यहां पर नीच आएंगे और यहां आपको नीचे आने के बागे से यहां पर आपको इस पर इया प्लिक करेंगे यहां पर लेकर यहां लेकर लेकिन आपको यहां पर बार रेलोड करना होगा देखे यहाँ पर बार बार री लोड करना होगा क्योंकि कई सारे बच्चे यहाँ पर form भरे हैं तो यहाँ पर यहाँ वैऽिप साइट खूल नहीं रहा है है तो इस तरह से आपको देखे करते ही आ गया अब आपको आपपना रिशन नवर और पास्वार के लौग एंग करेंगे तो फिर से आपको psyrwoar error देखने को मिल सकता है फिर से आपको यहाँ पर बार-बार रिलोड कर ना है बार-बार कर्ANSकरिए इस तरह से आपको आपका admit card 100 होगा और proper आच्छे से 100 होगा तभी आप उसे print out करेगा, अगर आच्छे से 100 नहीं होता है तो फिर आप उसे print out मत करेगा वरना वो exam में valid नहीं माना जाएगा, तो अभी थोड़ा wait कर लीजे, आपका exam 17 December से है, लेकिन आपके मन में इस सुक होगा आपको सर्विस अबलेबल मिल रहा है तो आई होप आप लोग समझे होंगे आपके मन में कोई डाउट से कमेंट है कमेंट बॉक्स में पूछीएगा मिलते हैं किसी नेक्स फुटो में जाहिन